Everyone, welcome back to my channel. तो जी मंगलवार का दिन है, रात के करीब सवा नौ बजे का टाइम है और सवा नौ बजे जो है ना मैं डिनर बनाने की शुरुआत कर रही हूँ। तो इससे पहले हम लोग सब्ज़ी मंडी चले गए थे क्योंकि ट्यूसडे और सैटरडे की मंडी लगती है हमारे यहाँ। तो हम लोग सब्ज़ी लेने चले गए थे और सब्ज़ी लेने से पहले जो है मैं गई थी ग्रॉसरी लेने के लिए। तो बस वहाँ पर जो है ऑर्डर दे के आना होता है, वो भैया जो है घर पे ही पहुँचा देते हैं। तो इन सारी चीज़ों को जो है करते करते ना काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया। तो सब्ज़ी लाते लाते हम लोगों को जो है सवा नौ का टाइम हो गया था और आज ही ग्रॉसरी लाना भी ज़रूरी था क्योंकि घर का सारा आइटम जो है ख़त्म था, स्पेशली दालें। तो बस घर आते ही सबसे पहले मैंने दाल बॉईल करने के लिए रख दी है, अरहर की दाल, और साथ ही साथ ये जो चावल है ना इनको भी जो है मैं वॉश करके दस पंद्रह मिनट जो है भीगने के लिए रख दूँगी। तो जब आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं होता है तो सबसे जो एक आसान ऑप्शन आपके पास होता है वो दाल चावल बनाने का होता है, क्योंकि यही जो चीज़ है ना ये सबसे जल्दी बनती है और सब्ज़ी वगैरह बनाने में थोड़ा सा टाइम लग ही जाता है। तो दाल जब तक बॉईल हो रही है तब तक मैं अपना थोड़ा सा जो काम है मेरा वो मैं निपटा रही हूँ। तो जो ग्रॉसरी है वो जो डब्बे हैं उनमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं, क्योंकि आपको पता है कि अभी थोड़े बहुत दिन पहले मैंने किचन के सारे बॉक्स धो दिए थे और वो इसीलिए कि उसके बाद ना मुझे थोड़ी सी मेहनत कम करनी पड़े। तो आज का मेरा काम सिर्फ इतना ही रहेगा कि बॉक्स में जो है दाल रखनी है और फिर बॉक्स को उनकी जगह पे अरेंज कर देना है। तो यहाँ पर जो भी दालें ख़त्म हो गई थी वो मैं ले आई थी और साथ ही साथ मैं जब शॉप में थी तब मुझे याद आया कि दूध भी ख़त्म है, तो नाइट में ही मुझे दूध भी बॉयल करके ही रखना था। नॉर्मली तो मैं मॉर्निंग में मंगा लेती हूँ, आप लोगों को पता है, बट कभी-कभी दिमाग से बिल्कुल जो है ना मिस हो जाता है और वो उस दिन होता है जिस दिन बच्चे नाइट में मिल्क नहीं पीते हैं। तो बस इधर जो है सारी दालें मैंने रख ली हैं और मैं ज़्यादा दालें नहीं लेकर आती हूँ, मैंने आपको पहले भी बताया है। मैं सिर्फ उतना ही सामान लाती हूँ जितना कि मुझे पता है कि एक महीने में मेरा सामान लग जाएगा, क्योंकि अंदाज़ा हो जाता है ना आप लोगों को कि कितना सामान लगने वाला है। तो इसीलिए ज़्यादा बल्क में मैं बहुत ज़्यादा नहीं लेकर आती, क्योंकि आजकल गर्मियों का टाइम है और दालें जो है ना ख़राब हो जाती हैं। तो दालें वगैरह रखने के बाद ये जो प्लास्टिक का बॉक्स था इसमें मैंने बच्चों का आइटम रख दिया था, उनके नमकीन बिस्किट। बाकी का जो सामान अभी मेरे यूज़ का नहीं है, जैसे कि हल्दी पाउडर हो गया, मिर्च मसाले, क्योंकि अभी थोड़े बहुत रखे हुए हैं तो मैंने पैकेट्स नहीं खोले हैं, वो मैं बाद में ही खोलूँगी। तो इधर जो है दूध भी मैंने चढ़ा दिया है बॉईल होने के लिए और इतनी देर में दाल भी बॉईल हो चुकी थी। तो बस दाल का जो है तड़का जल्दी से तैयार कर लेते हैं। वैसे तो नॉर्मली भी मैं दाल बना लेती हूँ, जैसे उसी में सब कुछ मिक्स करके ना, बट जिस दिन चावल के साथ दाल खानी होती है ना उस दिन थोड़ा सा एक्स्ट्रा में तड़का लगाओ तो अच्छा लगता है, क्योंकि वो वाली दाल ना रोटी के साथ तो ठीक लगती है बट चावल के साथ इतनी ज़्यादा अच्छी लगती नहीं है।
कढ़ाई में जो है घी डाल दिया है, उसके बाद उसमें जीरा और हींग डाला है। अच्छा, घी भी मैं लेकर आ गई थी क्योंकि मेरे पास घी बिल्कुल ख़त्म हो गया था। मलाई मैंने रखी हुई है बाहर निकाल के, बट मॉर्निंग से टाइम ही नहीं लगा कि उस मलाई का मक्खन बना के और मैं घी बना दूँ, तो फिर मुझे जो है मार्केट से लाना पड़ा क्योंकि बिना घी के काम नहीं चलता है। और एक कमेंट भी आया था कि दी जब बच्चे बड़े होते हैं तो उनके लिए घी की क्वांटिटी कम करनी चाहिए, बट मेरा ये मानना है कि बढ़ते हुए बच्चों को तो और ज़्यादा ज़रूरत होती है इन सब चीज़ों की, और बच्चों को घी वगैरह देने में कोई भी परहेज़ नहीं करना चाहिए। जितना हो सके बच्चों को घी ज़रूर खिलाना चाहिए, क्योंकि मैंने देखा है कि कभी जब हम छोटे थे तो मम्मी बहुत बहुत घी देती थी खाने के लिए, और ये सारी चीज़ें ना आपको बाद में पता लगती है जब आप बड़े हो जाते हैं ना। बड़े बूढ़ों की कहावत भी है कि खाया पिया ना बाद में पता चलता है, तो बस यही है। तो इसीलिए घी की क्वांटिटी में बच्चों के लिए कमी ना करें, हाँ खुद के लिए कर सकते हैं बट बच्चों को नहीं करनी चाहिए, तो ये मेरा मानना है। बाकी आपकी राय क्या है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो बातें करते करते आपसे दाल मैंने फ्राई कर ली है। अब ये जो सब्जियां हैं ना इनको मैंने निकाल के रख दिया है क्योंकि अभी नाइट में ही मैं इन्हें वॉश करके भी रख दूँगी। तो ये होता है कि बस जितना काम साथ के साथ निपटाती हुई चलूँ तो ठीक है। और ये जो स्टैंड में लेकर आई थी इसमें आलू रखे हुए थे जो ऊपर सारे ख़राब हो गए थे, पता नहीं कैसे, तो बस वो वाले आलू जो है मैंने हटा दिए हैं और थोड़ा बहुत लहसुन भी इसमें मिक्स हो गया था, तो लहसुन को अलग मैंने कर लिया है। आलू मैंने फेंक दिए थे क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गए थे, और यहाँ पर जो है मैं नए आलू डाल रही हूँ। आप लोग कहते हैं कि दी आप ना पन्नी बहुत ज़्यादा वेस्ट करते हो जब भी सब्ज़ी लेकर आते हो, तो पन्नी को फाड़ते क्यों, खोलते क्यों नहीं? तो मैं बताऊँ आपको, जब भी सब्ज़ी लेने जाती हूँ तो वो पन्नी वाले, मतलब जो सब्ज़ी देते हैं ना जिस पन्नी में, इतनी तेज़ उसको बांध देते हैं ना कि वो खुलती नहीं है, पन्नी फटी जाती है। कल भी मैंने कितना ट्राई किया तो इतनी सारी सब्जियों में ना सिर्फ दो पन्नियाँ जो है ना वो खुली थी, बाकी सारी मुझे इसी तरीके से फाड़नी ही पड़ी। तो अब मजबूरी है, वो इतनी तेज़ बांध देते हैं कि वो खुलती ही नहीं है। जब सीधी तरीके से नहीं खुलती तो फिर मुझे वो वाला तरीका अपनाना पड़ता है। तो इधर जो है दाल बन चुकी है, चावल बन चुके हैं, अब बस थोड़ी बहुत रोटियां मैं बना लूँगी। तो बस तीन चार ही रोटियां मैंने बनाई थी, ज़्यादा रोटियां नहीं बनाई थी। ये है डिनर के बाद का टाइम। तो यहाँ पर जो है सबको डिनर मैं करा चुकी थी इस टाइम तक, और ख़ुद भी मैंने जो है खाना खा लिया था। अब किचन जो है सेट कर देते हैं जल्दी से। मन तो नहीं कर रहा था कि किचन विचन सेट करूँ, क्योंकि जब टाइम थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है ना तो फिर ना आपको आलस आने लगता है। लेकिन आलस दिखा के भी कोई फ़ायदा होता नहीं है, क्योंकि अभी बहुत सारा काम ना पेंडिंग था। तो सबसे पहले ना मैंने जो है जो खाना बचा हुआ था उनको जो है बर्तन में अलग से कर लिया है और उसको जो है फ्रिज में रख दिया है, तो वो नेक्स्ट डे जो है हम लोगों के काम आ जाएगा। और साथ ही साथ किचन का जो काउंटर टॉप है ये सारा भी क्लीन कर लूँगी मैं अभी। तो अब पहले जो है सबसे बड़ा जो टास्क होता है वो जो काउंटर टॉप पे फैले हुए सारे बर्तन होते हैं ना उन्हें समेटने का होता है। तो बस इधर जो है अच्छे से काउंटर टॉप में क्लीन कर लूँगी। और बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं आजकल कि दी आपका काउंटर टॉप कितने का बना है, मतलब पूरा किचन का कितना खर्चा आया है।
तो आप ना जो मेरा किचन टूर है मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोड किया हुआ है, तो वहाँ जाके देखिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पर मैंने सब कुछ मेंशन किया है और ये भी मेंशन किया है कि किचन हम लोगों ने किससे बनवाई थी, उनका भी नंबर है वहाँ पर ही। तो अगर आपको ऐसा किचन बनवाना है या कुछ भी इंफॉर्मेशन लेनी है तो आप वहाँ से ले सकते हैं। तो किचन का जो काउंटर टॉप है वो मैंने क्लीन कर लिया है। अब बर्तन भी वॉश कर लेते हैं। अभी हॉब क्लीन नहीं किया था मैंने क्योंकि इसके ऊपर ना दूध रखा हुआ है, तो दूध थोड़ा सा जो है रूम टेम्परेचर पे आ जाए, हालाँकि इतनी जल्दी आएगा नहीं क्योंकि गर्मियाँ हैं, तो इसीलिए जो है मैंने गैस के ऊपर रखा हुआ था उसको। तो बस अभी जो है थोड़ा सा वो ठंडा हो गया था तो मैंने उसको अलग साइड में रख दिया है और इतनी देर में मैं हॉब क्लीन कर दूंगी। और प्रेशर कुकर और कढ़ाई मैंने रख दी अभी क्योंकि वो वॉश नहीं किए। प्रेशर कुकर में थोड़े से चावल थे ना, इस वजह से उसको थोड़ा सा मैंने भीगने के लिए रख दिया था। और इतनी देर में फिर मैंने सोचा कि मैं जल्दी से मक्खन भी बना लेती हूँ। घी तो नहीं बनाऊँगी क्योंकि घी का जो प्रोसेस होता है वो थोड़ा सा लंबा हो जाता है, मक्खन बिल्कुल मिनटों में बन के तैयार हो जाता है। तो बस यहाँ पर मैंने सुबह से निकाल के रखा हुआ था। सुबह से हम लोग ऐसे मलाई को बाहर निकाल के रखते हैं ना, तो फिर मक्खन बहुत जल्दी से बन जाता है। तो कोई मुझसे पूछ रहा था कि आप कौन सा पानी यूज़ करते हो, तो जैसे गर्मियाँ होती है तो फिर फ्रिज का पानी यूज़ करते हैं और जब सर्दियाँ होती हैं तो थोड़ा सा गर्म पानी में यूज़ करती हूँ, तब जाके मक्खन निकलता है। और गर्मियों में फ्रिज का बिल्कुल ठंडा पानी, तब जाके ये जो है मक्खन निकलता है, क्योंकि अगर अभी आप इसमें गर्म पानी डाल देंगे तो ये सारा जो है पिघल जाएगा। तो चलिए ये काम भी मेरा निपट गया। अब अगले दिन मुझे सिर्फ घी बनाना रहेगा और लास्ट में अपना ये सब्जी को वॉश करने वाला काम कर लेते हैं। तो बस सारी सब्जियां भी मैं वॉश करके जो है ना टेबल पे इनको रख दूंगी ताकि नेक्स्ट डे तक ये सूख जाए। तो ऐसा होता है कि आ, मैं इन चीज़ों को अगर छोड़ दूँ ना तो आ, मुझे ना नींद ही नहीं आती है रात भर। तो फिर रात के चाहे बारह बज जाएँ, मैं अपने सारे काम निपटा के ही सोती हूँ। तो इस काम में भी मुझे जो है ना रात के बारह बज गए थे, क्योंकि आपको पता है कि सवा नौ से तो मैंने जो है डिनर बनाना ही शुरू किया था, उसके बाद बीच बीच में बहुत सारे काम होते। तो फिर मेरा ये रहता है कि नहीं अभी मैं कर लूँगी तो कर लूँगी, वरना तो पूरा रात को ना दिमाग में यही चलता रहता है कि नहीं अभी वो सब्जी भी वॉश करनी थी, वो भी वॉश नहीं करके रखी है। और अगर किसी दिन बर्तन छोड़ दो तो फिर दिमाग में यही चलता रहता है कि यार बर्तन छूटे हुए हैं, सुबह उठ के वॉश करने। तो तसल्ली से सोना है तो इससे अच्छा यही होता है कि पहले अपना सारा काम निपटा लो, उसके बाद जो है तसल्ली से सो जाओ। तो बस यहाँ पर जितनी भी सब्ज़ी मैं लेकर आई थी मैंने सारी की सारी जो है वॉश कर ली है। अब इन्हें मैं डाइनिंग टेबल पर लगा दूँगी। तो सबसे पहले ये डाइनिंग टेबल भी खाली कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पर भी बच्चों ने पूरी गदर मचाई हुई थी। क्योंकि इवनिंग टाइम पे क्या होता है, अपना होमवर्क वगैरह करते हैं तो बच्चे ऐसे ही मतलब सारी चीज़ें ना टेबल पे ही छोड़ देते हैं। फिर इस बीच बच्चों के पापा आए तो उन्होंने अपना टिफ़िन जो है टेबल के ऊपर छोड़ दिया, तो वो सारा जो है मैंने सेट कर दिया है और टॉवल बिछा लिया है। उसके बाद जो है सारी सब्जियों को मैं यहाँ पर अरेंज कर दूँगी तो सुबह तक ये सूख जाएगा।
ये है नेक्स्ट डे आफ्टरनून का टाइम। तो मैं आज थोड़ा सा लो फील कर रही थी, सुबह से ही मुझे आलस और नींद आ रही थी। तो फिर मैंने सोचा क्यों ना एक कप बढ़िया सी चाय बनाई जाए तो थोड़ी सी नींद जो है वो भाग जाएगी। तो बस मंडी से मैं अदरक लेकर आई हुई थी, तो यहाँ पर अदरक की चाय बना रही हूँ मैं, क्योंकि अदरक बहुत दिन से मेरे घर में ख़त्म हो रहा था। और सच बताऊँ ना तो वो हरी इलायची वाली चाय मुझे इतनी ज़्यादा अच्छी लगती नहीं है, वो तो काम चलाऊ चाय होती है, जब अदरक नहीं हो तो डाल लो। और आप लोगों के कमेंट्स भी आते हैं कि दी ज़्यादा अदरक नहीं यूज़ करना चाहिए गर्मियों में, बट जिसको आदत पड़ जाती है ना अदरक वाली चाय पीने की, फिर उसको कोई चाय अच्छी नहीं लगती है। तो आज जब ये चाय उबल रही थी, उसकी खुशबू आ रही थी ना, तब जाके लग रहा था कि हाँ चाय बन रही है। तो बस अभी जब तक चाय बनती है तब तक ये कपड़े जो स्टैंड में सूख गए हैं इनको अंदर ले आते हैं और इसके बाद मैं पीऊँगी चाय और बस अपनी इसी चाय के साथ जो है इस वाले व्लॉग का भी एंड करूँगी। तो ये था मेरा व्लॉग, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक ले bye bye and take care.